आपके हर बिल को बनाने और उसका हर हिसाब रखने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
सरकार कॉटन एक्सपोर्ट पर आंशिक बैन लगा सकती है। कीमतों में तेजी के कारण एक्सपोर्ट पर आंशिक बैन संभव है। एक्सपोर्ट पर बैन से घरेलू सप्लाई बढ़ेगी और दाम घटेंगे। कीमतों में तेजी के कारण इंडस्ट्री पर भारी दबाव बना हुआ है। एक साल से भी कम समय में भाव 90,000 रुपये प्रति कैंडी पहुंच गए हैं। कुछ वैरायटी के दाम 1 लाख प्रति कैंडी तक भी पहुंच चुके हैं। अक्टूबर से पहले कीमतों में गिरावट की उम्मीद कम है। बता दें कि अक्टूबर तक बाजार में नई सप्लाई आएगी। ग्लोबल शॉर्टेज से भी कॉटन की कीमतों में तेजी आई है। सरकार ने हाल ही में कॉटन इंपोर्ट पर ड्यूटी घटाई है। सरकार ने कॉटन इंपोर्ट पर सितंबर तक ड्यूटी हटाई है। ड्यूटी हटने के बाद भी कीमतों में ज़्यादा गिरावट नहीं है। इधर लागत बढ़ने से टेक्सटाइल सेक्टर ने उत्पादन घटाया है। टेक्सटाइल सेक्टर ऑर्डर्स देने के बाद सप्लाई में 3 महीने की देरी हो रही है। इस बीच Federation of Seed Industry for India का दावा है कि सरकार की रोक के बावजूद देश में HTBT कॉटन की अवैध खेती में तेजी से बढ़ोतरी हो रही है, जिससे न सिर्फ बीज इंडस्ट्री को नुकसान हो रहा है बल्कि किसानों को भी लूटा जा रहा है। Federation of Seed Industry for India का कहना है कि HTBT कॉटन की अवैध खेती पर सरकार को रोक लगानी होगी। हर्बिसाइड टॉलरेंट BT का इस्तेमाल तेजी से बढ़ा है। महाराष्ट्र, गुजरात, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश में कॉटन की अवैध खेती हो रही है। 2022 में कुल कॉटन एरिया के 20% में इस्तेमाल हो रहा है। बाजार में अलग अलग ब्रांड के नामों से बीज बेचे जा रहे हैं और पैकेट पर पिंक बॉल वॉर्म नियंत्रण करने का गलत दावा किया जा रहा है। किसानों से बीज के दाम 1500 रुपये प्रति पैकेट वसूले जा रहे हैं, जो कि सरकार के रेट से काफी ऊंचे भाव पर बिक रहे हैं। Bureau report, Market Times TV.
अब अलग अलग काम के लिए अलग अलग ऐप नहीं, हर दुकानदार की बस एक ही app, big bliss. Big bliss चुनें, केवल 30 सेकंड में अपने स्टोर को दुनिया के सामने लाएं, अपने कारोबार को बढ़ाएं, मुनाफा कमाएं, खुशियां कमाएं। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।